तो गाइस अगर आपने एसआईपी में ऑटो पे सेटअप कर रखा है और ऑटो पे सेटअप होने के बाद भी आपके एसआईपी installment का जो अमाउंट है आपके खाते से डिडक्ट नहीं हुआ, आपके खाते से पैसे नहीं कटे, तो ऐसे में हमारे कई सारे भाई लोगों का ये कमेंट आ रहा है कि भैया मैंने एसआईपी में ऑटो पे सेटअप कर रखा था, ऑटो पे इनेबल कर रखा था, लेकिन इसके बावजूद भी जिस दिन एसआईपी अमाउंट डिडक्ट होने का डेट था, ठीक है, उस दिन मेरे खाते से पैसा क्यों नहीं कटे और क्या ये पैसा बाद में कटेगा, और ख़ास बात कि क्या मुझे इस पैसे को मैनुअली पेमेंट करना पड़ेगा। इस तरीके से कई तरह के सवाल आ रहे हैं आप लोगों के। तो ये जो डाउट है आप लोगों का इस वीडियो में क्लियर होने वाला है कि क्या जो कि पैसा क्यों नहीं कटा, कब कटेगा, ठीक है, क्या मैनुअली पेमेंट करना पड़ेगा। इस तरीके से आप लोग का ये जो डाउट है इस वीडियो में क्लियर होने वाला है। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा, जिससे कि आप लोगों को सही और सटीक जानकारी मिल सके। बेसिकली देखिए, जब ऑटो पे आप सेटअप करते हैं तो आप लोग फुली बैंक को जो है कि एक परमिशन दे देते हैं कि जो है कि मेरे अकाउंट से बिना किसी साइन सिग्नेचर का, बिना मेरे परमिशन का, जो कि एक लाख रुपए, डेढ़ लाख रुपए जितने का भी आप परमिशन देते हैं, ठीक है, उतना अमाउंट ऑटोमेटिकली कट जाए। तो ऐसे में कहाँ पर अमाउंट को जो है कि देना है, ठीक है, ये क्लियर आप लोग बैंक को कर देते हैं, तभी बैंक को ये कंसेंट मिल जाता है, जिससे कि जिस दिन एसआईपी के installment का डेट होती है उस दिन डायरेक्टली कंपनी जो है कि आपसे बैंक से पैसे ले लेती है, क्योंकि आपने ऑलरेडी उस बैंक को जो है कि ये परमिशन दे रखा है कि इस दिन इतना अमाउंट जो है कि आप इस कंपनी को दे सकते हैं, इस फंड में आप दे सकते हैं। तो बैंक को देखिए आप फुली परमिशन पहले ही दे चुके हैं। तो ऐसे में जिस दिन अगर आपके खाते से अमाउंट का पैसा नहीं कटा, यानी एसआईपी installment का, उस दिन समझ लीजिए कि दो ही ऐसे कारण हैं जिसकी वजह से आपके खाते से एसआईपी installment का पैसा नहीं कटा, ठीक है। पहला कारण पहला कारण तो ये है कि जब आपने बैंक को कंसेंट दे दिया है कि आपके खाते में जो है कि इतना पैसा रहेगा, यानी कि जिस दिन ये एसआईपी installment का डेट होगा उस दिन आपके खाते से इतना पैसा कट जाएगा, लेकिन बाय the way अगर उस दिन आपके खाते में पैसे नहीं रहे तो बैंक जो है कि उस पैसों को नहीं दे पाता है installment में, ठीक है। क्या पता कि आपके खाते में बारह बजे तक अमाउंट है, लेकिन एक बजे अमाउंट नहीं है और दो बजे के बाद फिर से अमाउंट हो गए। जैसे कि अगर आपने पाँच हज़ार रुपये का एसआईपी स्टार्ट किया है, ऑटो पे सेटअप कर रखा है और पाँच हज़ार रुपये आपका इतना तारीख को कट, कटना है दस तारीख को, ठीक है। तो आपने क्या किया कि बारह बजे तक आपके खाते में पाँच हज़ार रुपये थे, लेकिन आपने उस पैसे को कहीं पर पेमेंट कर दिया, ठीक है, और एक बजे तक आपके खाते में कितने बचे पैसे, मात्र दो सौ रुपये बचे हैं, ठीक है, और दो बजे के बाद फिर आपके खाते में पाँच हज़ार हो गए। तो ऐसे केस में कभी-कभी ऐसा होता है कि आपके खाते में पैसा नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से आपके एसआईपी का installment का जो अमाउंट है डिडक्ट नहीं हो पाता है, नहीं कट पाता है, ठीक है। ये देखिए पहला रीजन रहा। अब सेकंड रीजन की बात करते हैं कि आखिर आपके खाते से एसआईपी installment का अमाउंट क्यों नहीं कटा।
तो सेकंड रीजन है कि हो सकता है कि जिस दिन आपके एस I P installment का जो अमाउंट डिडक्ट होना है, यानी कि आपके खाते से पैसा कटना है, उस दिन में भी कोई पब्लिक हॉलीडे हो, जैसे कि आपका मान लीजिए कोई होली का दिन हो गया, दीपावली का दिन हो गया, या फिर कोई और दिन हो गया, अगर पब्लिक हॉलीडे है तो उस दिन में भी आपके खाते से अमाउंट डिडक्ट ना हो, ठीक है, एक दिन के बाद हो, क्योंकि यहाँ पर आपने जो बैंक को परमिशन दे रखा है ना, जिस दिन बैंक ओपन रहेगा उसी दिन आपके खाते से पैसा डिडक्ट होगा, ऐसा नहीं है कि किसी भी दिन हो जाएगा, ठीक है, ऐसा नहीं है, ठीक। तो आप लोग को बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। अगर आपने जो है कि बैंक को कंसेंट दे रखा है कि जो है कि आपके खाते से पैसा इतना तारीख को डिडक्ट हो जाएगा, ठीक है, तो बता दें कि आप लोग जो है कि उस उस दिन अगर कोई पब्लिक हॉलीडे है तो उस दिन अगर डिडक्ट नहीं होगा, एक दिन के बाद आपके खाते से पैसा कटेगा, लेकिन आपका एस I P installment का जो अमाउंट है वो कट जाएगा। आप लोग को किसी भी तरह का मैनुअली पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग को परेशान होने की भी ज़रूरत नहीं है। तो I hope इस वीडियो के माध्यम से आप लोग का जो डाउट रहा होगा, सारा का सारा डाउट जो है कि क्लियर हो गया होगा। और फिर फिर भी किसी तरह का अगर कोई डाउट है तो आप लोग मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, जिसका मैं रिप्लाई हंड्रेड परसेंट दूंगा। तो I hope इस वीडियो के माध्यम से आपको हेल्प मिला होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। मिलता है फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में।